नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Classroom With Aditya में आपका स्वागत है। दोस्तों ये हमारी जीएस श्रृंखला का नेक्स्ट वीडियो है जो कि केमिस्ट्री में जीएस पूछी जाती है, उसका नेक्स्ट वीडियो है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अ, इसके पहले की वीडियो दोस्तों हमारे चैनल में है, ठीक है। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो उसको ऐसा करें ताकि, और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसमें पहला क्वेश्चन है 69 वाला, उसके आगे का कि भारी जल या ड्यूटेरियम ऑक्साइड डी टू ओ की खोजकर्ता कौन है। तो डी टू ओ की खोजकर्ता हेरोल्ड यूरे हैं। 1931 में इन्होंने डी टू ओ की खोज करी। अगला सवाल है दोस्तों कि भारी जल का अणुभार कितना होता है, यानी कि हैवी वाटर का मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है। तो इसका अणुभार 20 होता है या बीस दशमलव जीरो दो सात छः ग्राम प्रति मोल होता है। तो अणुभार, अ, ग्राम प्रति मोल में भी, अ, मापते हैं, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अगला सवाल है दोस्तों कि साधारण जल का, ठीक है, जो कॉमन वाटर होता है उसका अणुभार कितना होता है, मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है, अट्ठारह होता है या अट्ठारह दशमलव जीरो एक पाँच दो आठ ग्राम प्रति मोल होता है। अगला सवाल है दोस्तों 72 कि भारी जल का प्रयोग कहाँ होता है। तो भारी जल का प्रयोग जो है वो न्यूट्रॉन मंदक के रूप में होता है, परमाणु भट्टियों में न्यूट्रॉन मॉडरेटर के रूप में किया जाता है वाटर का इस्तेमाल न्यूट्रॉन की गतियों को मंद करने के लिए, ठीक, जहाँ पे बिजली का उत्पादन होता है परमाणु भट्टियों में, वहाँ पे न्यूट्रॉन का वेग अत्यंत तेज होता है, तो उसकी गति को मंद करने के लिए न्यूट्रॉन मॉडरेटर का प्रयोग करते हैं। अगला सवाल है दोस्तों 73 कि भारी जल के अतिरिक्त परमाणु रिएक्टर में या परमाणु भट्टी में न्यूट्रॉन मंदक के रूप में और किस चीज़ का प्रयोग करते हैं। तो ग्रेफाइट की छड़ों का प्रयोग करते हैं। तो ग्रेफाइट बार्स होती हैं जिनका यूज़ जो है वो न्यूट्रॉन मॉडरेटर के रूप में न्यूक्लियर फर्नेसेस में किया जाता है न्यूट्रॉन की गति को मंद करने के लिए। अगला सवाल है दोस्तों 74 कि वेल्डिंग में जो गैस वेल्डिंग होती है उसमें कौन सी गैसों का मिश्रण प्रयोग किया जाता है। तो गैस वेल्डिंग में एसिटिलीन का यानी कि सी टू एच टू और ऑक्सीजन का मिश्रण का प्रयोग होता है। कभी-कभी सिर्फ एसिटिलीन देता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, एसिटिलीन और ऑक्सीजन का मिश्रण है। फिर अगला सवाल है दोस्तों, वेल्डिंग में प्रयोग अन्य गैसें कौन सी हैं। तो वेल्डिंग में, अ, प्रोपेन और ब्यूटेन का भी प्रयोग करते हैं गैस वेल्डिंग के लिए। अगला सवाल है दोस्तों 76 कि आतिशबाजी में जो हरा रंग होता है वो किसके कारण से होता है। तो आतिशबाजी में जो हरा रंग होता है फायरवर्क्स में वो बेरियम के यौगिक होते हैं, यानी कि कंपाउंड्स ऑफ द बेरियम होते हैं, जिसके कारण से आपको हरा रंग दिखाई पड़ता है। अगला सवाल है दोस्तों 77 कि आतिशबाजी में हरे व नीले रंग की ज्वाला फ्लेम्स का कारण क्या होता है। तो ब्लू और जो ग्रीन कलर की फ्लेम्स होती हैं उसमें कॉपर के लवण प्रयोग किए जाते हैं, साल्ट ऑफ कॉपर इस्तेमाल किया जाता है, इस कारण से आपको ऐसा रंग दिखाई पड़ता है। फिर अगला सवाल है दोस्तों 78 कि आतिशबाजी में पीला रंग किसके कारण से होता है, yellow colour of the fireworks किसके कारण से होता है। तो वो सोडियम के लवण होते हैं, सोडियम साल्ट्स होते हैं। फिर अगला सवाल है दोस्तों 79 आतिशबाजी में सफ़ेद रंग की ज्वाला का कारण क्या होता है। तो जो व्हाइट कलर की फ्लेम दिखती है आप लोगों को, मैग्नीशियम धातु होती है, मैग्नीशियम के मेटल्स होते हैं, इसके कारण से ऐसा आपको दिखता है। फिर उसके बाद में अगला सवाल है दोस्तों कि आतिशबाजी में लाल रंग का कारण क्या होता है। तो रेड कलर जो होते हैं फायरवर्क्स में उसका कारण स्ट्रोंशियम होता है या लिथियम के यौगिक होते हैं। तो लिथियम या स्ट्रोंशियम के जो कंपाउंड्स होते हैं उसके कारण से आपको लाल रंग दिखता है। फिर अगला सवाल है दोस्तों 81 कि हंसाने वाली गैस कौन सी होती है? तो हंसाने वाली गैस जो है वो नाइट्रस ऑक्साइड है, एन टू ओ है, या डाई नाइट्रोजन मोनो ऑक्साइड भी इसको कहते हैं या नाइट्रस भी कहते हैं। तो लाफ-, लाफिंग गैस जो है, हंसाने वाली गैस, वो नाइट्रस ऑक्साइड होती है। अगला सवाल है दोस्तों 82 कि अश्रु गैस किसे कहते हैं? तो दोस्तों, दोस्तों अश्रु गैस जो होती है वो एक कोई गैस नहीं होती है, वो बहुत सारे ग्रुप्स ऑफ द गैसेस होते हैं, ठीक है, जिसके कारण से टीयर गैस बनाई जाती है। इसके, इसमें देखिए मैंने कुछ ग्रुप्स के नाम लिखे हैं, इसमें कुछ केमिकल्स के नाम लिखे हैं, देखिए क्या है, जैसे टू क्लोरो बेंजल मेलेनोनाइट्राइल या क्लोरोबेंजिलिडीन, अ, मेलेनोनाइट्राइल या साइक्लो, अ, या, अ, साइनोकार्बन, सॉरी साइनोकार्बन। इसके अलावा, अ, इसको सी एस गैस भी कहते हैं, ठीक है, और या डब्लू क्लोरो एसिटोफिनॉन, इसको सी एस गैस भी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, वो ग्रुप ऑफ the, a, gases है जो अश्रु गैस के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसमें से कुछ केमिकल के नाम दिए, कभी-कभी अमोनिया का भी प्रयोग करते हैं अश्रु गैस के रूप में, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। फिर अगला सवाल है दोस्तों 83 की फोटोग्राफी डेवलपिंग में किसका प्रयोग किया जाता है? हाइपो सोल्यूशन क्या होता है? तो ये पहले प्रयोग किया जाता था, अ, फोटोग्राफी डेवलप करने के लिए, जो नेगेटिव वाले पिक्चर्स होते थे, ठीक है। तो इसमें सोडियम थायोसल्फेट का प्रयोग करते हैं, सोडियम थायोसल्फेट का प्रयोग N A two S two O three होता है। फिर अगला सवाल है दोस्तों, सोडियम को, अ, किस में रखते हैं? तो सोडियम जो होता है वो ग्रे कलर का एक सॉलिड, अ, कंटेंट होता है, सॉलिड, अ, एलिमेंट होता है, ठीक है। उसको मिट्टी के तेल में रखते हैं, नहीं तो ऑक्सीजन से क्रिया करके वो जल उठता है और, अ, एन ओ एच बना लेता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड भी का भी निर्माण कर लेता है। अगला सवाल है दोस्तों कि नमी के कारण से एक्चुअली ये होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण हो जाता है ऑक्सीजन से क्रिया करके। अगला सवाल है दोस्तों 85 कि सोडियम के अतिरिक्त और किस तत्व को जो है वो मिट्टी के तेल में रखा जाता है? तो पोटेशियम को भी मिट्टी के तेल में रखा जाता है, क्योंकि ये बहुत ही तेज़ी से क्रिया करने वाली वाले पदार्थ या तत्व होते हैं। अगला सवाल है दोस्तों, आवर्त सारणी या दुन-, या दुनिया या पृथ्वी की सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? जो वो धातु जो आवर्त सारणी में हमें देखने को मिलती है, पीरियोडिक टेबल में मेंडलीफ के देखने को मिलती है, दुनिया की सबसे ज़्यादा क्रियाशील धातु कौन सी है? ठीक है, जो प्राकृतिक रूप से हमें प्राप्त होती है वो सीजियम होती है, ठीक, ये एक चीज़ याद रखिएगा। अगला सवाल है 86 दोस्तों, आवर्त सारणी का सर्वाधिक क्रियाशील तत्व कौन सा है? तो आवर्त सारणी का सर्वाधिक क्रियाशील तत्व यानी कि एलिमेंट जो है वो आपका फ्लोरीन है, और ये मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव यानी कि विद्युत ऋणी तत्व भी होता है फ्लोरीन, ठीक। तो सबसे ज़्यादा क्रियाशील तत्व फ्लोरीन है और इसके साथ साथ में आपका विद्युत ऋणी भी फ्लोरीन होता है, जबकि जो धातु है सबसे ज़्यादा क्रियाशील प्राकृतिक रूप से जो मिलती है वो सीजियम है। अगला सवाल है दोस्तों 87 कि आवर्त सारणी में मानव निर्मित सर्वाधिक क्रियाशील धातु कौन सी? तो ह्यूमन मेड जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है जो पीरियोडिक टेबल में रखी गई वो फ्रांसियम है, ठीक है। तो यही चीज़ याद रखिएगा, फ्रांसियम नाम की धातु जो मा-, मानव मेड है वो आपकी सबसे मोस्ट रिएक्टिव है पीरियोडिक टेबल में, ठीक। तो एक कृत्रिम धातु है। तो इस तरीके से दोस्तों हमने अपनी इस श्रृंखला के वीडियो को देखा, ठीक है, इस, इस श्रृंखला के क्वेश्चंस को देखा। तो, अ, नेक्स्ट श्रृंखला में मिलते हैं, तब तक हमारे चैनल को देखते रहिए और अगर लाइक सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो ऐसा ज़रूर करें। Thank you.